अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का बिजनेस आइडिया low investment और हाई प्रॉफिट बिजनेस आइडिया है। बहुत ही बेहतरीन और मुनाफा बख्श कारोबार है। पूरा साल चलने वाला कारोबार है, लेकिन गर्मियों में इसकी डिमांड और भी बढ़ जाती है। छोटा बड़ा हर इंसान इसको पसंद करता है। आप जितना बनाओगे ये सेल होगा। ये रुकने वाला कारोबार नहीं है। इस कारोबार को हर वो इंसान कर सकता है जो कम पैसों में अपना कारोबार करना चाहता है। दोस्तों, आप 20 से 25 हज़ार रुपए में ये कारोबार शुरू करके रोज़ाना 8 से 10 हज़ार रुपए कमा सकते हैं। जब आपकी प्रोडक्ट मार्केट में रन कर जाए तो आप ट्रेडमार्क लगवाएं और ब्रांड के मालिक बनें। दोस्तों, ये बिज़नेस कौन सा है, इसको कैसे शुरू करेंगे, तमाम तर मालूमात इस वीडियो में बताई जाएंगी। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि नीचे दिए गए सुर्ख बटन को प्रेस करके बिजनेस करो फैमिली का हिस्सा बन जाएं। दोस्तों, आज का बिजनेस जूस फैक्ट्री का है। जूस फैक्ट्री तकरीबन 15 से 20 लाख में शुरू होती है, लेकिन हम आज आपको सिर्फ 20 से 25 हज़ार में शुरू करके दिखाएंगे। और ज़्यादातर मार्केट में जूस इसी फॉर्मूले से बनाए जा रहे हैं। दोस्तों, मैं आपको 10 लीटर जूस बनाने की रेसिपी बता देती हूँ, बाकी आपका जितना दिल चाहे आप इसको बना सकते हैं। किसी बर्तन में 10 लीटर पानी लें और इसे चूल्हे पर पकने के लिए रख दें। इस पानी में आपने 1 किलो मैंगो पल्प डालना है। आप केला, सेब या जो भी जूस बनाना चाहें इसका पल्प मार्केट से बआसानी मिल जाएगा। 1 किलो पल्प की कीमत 100 रुपये है और ये आपको हर शहर से फूड आइटम वाली शॉप से बआसानी मिल जाएगा। मैंगो पल्प डालने के बाद आपने इस पानी में 1 किलो चीनी डाल देनी है। इसके बाद आपने इसमें 6 ग्राम सिट्रिक एसिड डालना है। सिट्रिक एसिड इस मकसद के लिए डाला जाता है कि जूस देर तक सही हालत में रहे और ख़राब ना हो। अब इस पानी को अच्छी तरह पका लें। पकाने के बाद उसमें 6 gram mango food colour mix कर दीजिए। साथ ही आपने इसमें 8 से 10 कतरे मैंगो एसेंस डालना है। आपका जूस तैयार है। अब बात करते हैं पैकिंग की। आप 10 वाली बोतल भी बना सकते हैं, 20 वाली भी और 50 वाली बोतल भी तैयार कर सकते हैं, लेकिन मार्केट में ज्यादा डिमांड 50 वाली और 10 वाली बोतल की है। पैकिंग के लिए खाली बोतल आपको मुल्तान, फैसलाबाद या लाहौर की पापड़ मंडी से मिल जाएगी या कराची बोतल मार्केट से मिल जाएगी। जूस को ठंडा होने के बाद बोतलों में पैक कर लीजिए। याद रखिए, जूस का टेम्परेचर 60 डिग्री पर हो, इससे आपकी बोतल पिचकेगी नहीं। टेम्परेचर चेक करने के लिए मार्केट से टेम्परेचर मीटर बआसानी मिल जाता है। और इसके बाद आपको बोतल के ऊपर लगाने के लिए स्टीकर की जरूरत पड़ेगी। मार्केट में 1500 में 1000 स्टीकर प्रिंट करके दे देंगे। स्टीकर पर अपने ब्रांड का नाम लिखवाएं, अपना नाम लिखवाएं और अपना फोन नंबर दे दीजिए। इससे आपके कारोबार की पब्लिसिटी भी हो जाएगी। अब आप जूस के 12-12 की बोतल के पेट तैयार कर लें। जूस मार्केट में सेल के लिए तैयार है। 5 ml बोतल की तैयारी की लागत है 25 से 28 रुपए और मार्केट में इसकी कीमत है 50 या 60 रुपए, यानी ये 50% मुनाफा बख्श कारोबार है। आप जूस को शहर में, गांव में, मार्केट में और आसपास की दुकानों पर कहीं भी सेल कर सकते हैं। दोस्तों, आप 20 से 25 हजार रुपए में ये कारोबार शुरू करके रोजाना 8 से 10 हजार रुपए कमा सकते हैं। जब आपकी प्रोडक्ट मार्केट में रन कर जाए तो आप ट्रेडमार्क लगवाएं और ब्रांड के मालिक बने। दोस्तों, उम्मीद है आज का बिजनेस आइडिया आपको पसंद आया होगा। अगली वीडियो में एक और नए बिजनेस आइडिया के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।